एल्विश यादव की रेव पार्टी पर घमासान, मेनका गांधी ने गिरफ्तारी की मांग की, दिल्ली महिला आयोग प्रमुख ने भाजपा पर साधा निशाना। भाजपा सांसद और पशु अधिकार कार्यकर्ता मेनका गांधी ने एल्विश यादव को इस पूरे मामले का किंगपिन यानी सरगना बताया है। उन्होंने कहा है, एल्विश की गिरफ्तारी जरूर हो। मेनका ने मीडिया से बातचीत में कहा है कि एल्विश को सात साल की सजा होनी चाहिए। वहीं दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने एल्विश यादव की हरियाणा के सीएम मनोहर लाल के साथ की फोटो शेयर करते हुए भाजपा पर निशाना साधा है। स्वाति मालीवाल ने अपने एक्स यानी ट्विटर अकाउंट पर फोटो साझा करते हुए लिखा है कि अभी खबर में देखा कि यूट्यूबर एल्विश यादव पर एफआईआर हुई है। आरोप है कि एल्विश रेव पार्टी करवाता है, जिसमें नशे के लिए सांप का जहर इस्तेमाल होता है। इस आदमी को हरियाणा के सीएम मंच से प्रमोट करते हैं। एक तरफ पहलवान साक्षी मलिक और बजरंग पुनिया जैसे टैलेंट सड़कों पर डंडे खाते हैं और हरियाणा सरकार ऐसे लोगों को प्रमोट करती है। इसकी वीडियो में आपको लड़कियों पर अश्लील टिप्पणियां मिलेंगी, गाली गलौज दिखेगी। वोट के लिए नेता कुछ भी कर सकते हैं। भाजपा सांसद और पशु अधिकार कार्यकर्ता मेनका गांधी ने एल्विश यादव को लेकर कहा कि उसे तुरंत गिरफ्तार किया जाना चाहिए। ये ग्रेड वन अपराध है, यानी सात साल की जेल। पीएफए ने जाल बिछाया और इन लोगों को पकड़ लिया। वो अपने वीडियो में सांपों की लुप्त प्राय प्रजातियों का उपयोग करता है। बाद में हमें पता चला कि वो नोएडा और गुरुग्राम में सांप का जहर बेचता है। पूरी प्लानिंग से इसका गैंग पकड़ा गया है। हम लोगों ने पार्टी करने के बहाने बुलाया था, फिर इसने जहरीले सांपों के साथ लोगों को भेजा। आपको बता दें, ये मामला तूल पकड़ता ही जा रहा है। मेनका गांधी के बयान से ऐसा प्रतीत हो रहा है कि एल्विश यादव की गिरफ्तारी जल्द ही हो सकती है। एल्विश यादव को लेकर लगाए जा रहे इन आरोपों पर जनता लगातार एल्विश को ट्रोल कर रही है। एक यूजर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, छपरी एल्विश यादव की हकीकत सामने आ गई। एक अन्य यूजर ने लिखा, एल्विश यादव ने मेनका गांधी को चुनौती दी है और कहा है कि उन्हें उनके खिलाफ लगाए गए फर्जी आरोपों के लिए एल्विश से माफी मांगनी होगी। एल्विश यादव को याद रखना चाहिए कि ये मेनका गांधी ही हैं जो संजय गांधी की पत्नी और इंदिरा गांधी की बहू हैं। ये मनोरंजन के लिए एल्विश जैसे लोगों को उनके नाश्ते और दोपहर के भोजन में नष्ट कर देते थे। इसे अपनी जुबान पर काबू रखना चाहिए, नहीं तो इसका उल्टा असर इसी पर होगा। सांप और लड़कियों के साथ रेव पार्टी करने वाले यूट्यूबर में एक ऐसे सांसद को आंखें दिखाने की हिम्मत है जिसे बीजेपी हाईकमान भी बाहर का दरवाजा नहीं दिखा सका। एक यूजर ने लिखा, जिस बेबाकी से ये एक सांसद को चुनौती दे रहा है उससे पता चलता है कि इसे भाजपा मंत्रियों का कितना समर्थन प्राप्त है। सोशल एक्टिविस्ट मेराज हुसैन ने इस मामले में लिखा, मैं एल्विश यादव की असलियत दुनिया के सामने लाने के लिए मेनका गांधी जी और उनकी संस्था पीपल्स फॉर एनिमल्स को धन्यवाद देता हूं। ऐसे बहरूपिये जितनी जल्दी बेनकाब हो जाए समाज के लिए उतना अच्छा है। आपको बता दें, रिपोर्ट के मुताबिक इस मामले में जो धाराएं लगाई गई हैं वो गैर जमानती हैं। एल्विश यादव की रेव पार्टी पर इस घमासान को आप कैसे देखते हैं, कमेंट में अपनी राय जरूर दीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, बेल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि राजनीतिक गलियारों से जुड़ी हर वायरल अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके।